अब इसका कुछ कुछ नोट पॉइंट हम लोग को जानना है सर्कुलेटरी सिस्टम में। इसमें से पहला आता है प्लाज्मा। प्लाज्मा क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्लाज्मा हम कुछ किसको बोलेंगे, तो प्लाज्मा में बोला जाता है Blood माइनस फॉर्म एलिमेंट को हम लोग प्लाज्मा बोलते हैं। मतलब Blood में से अगर फॉर्म एलिमेंट को हटा देंगे, जिसको फॉर्म एलिमेंट में आपको हम बताए थे आरबीसी, डब्ल्यूसी, प्लेटलेट्स, तो Blood माइनस फॉर्म एलिमेंट को हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा। दूसरा पार्ट आता है सीरम। सीरम में हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मा माइनस क्लोटिंग फैक्टर। जितने भी क्लोटिंग फैक्टर है उसमें से प्लाज्मा में अगर हम लोग क्लोटिंग फैक्टर को माइनस करेंगे उसको हम लोग सीरम बोलेंगे। तीसरा आता है लिम्फ। लिम्फ क्या है, Blood माइनस फॉर्म एलिमेंट, जिसमें आता है आपका प्लेटलेट्स, उसके बाद में आता है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, तो इसको हम लोग लिम्फ बोलेंगे। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्लाज्मा किसको बोलेंगे, तो Blood माइनस फॉर्म एलिमेंट। दूसरा इसमें क्वेश्चन पूछा जाएगा सीरम क्या है, तो आप बताए प्लाज्मा माइनस क्लोटिंग फैक्टर। तीसरा क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है लिम्फ, तो lymph minus Blood minus platelets, RBC, WBC. उसके बाद में हम लोग इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है बफर सिस्टम ऑफ Blood किसको हम लोग बोलते हैं, तो हीमोग्लोबिन। उसके बाद में आता है S C O three minus N S C O three. तो <clears throat> ये सब हमारे बफर का काम करता है हमारे Blood के अंदर में। अगर हम Blood का वॉल्यूम, अगर हम लोग देखें कि Blood का वॉल्यूम को रेगुलेट कौन करता है, कि अगर हमारे बॉडी के अंदर में Blood का वॉल्यूम को रेगुलेट करने के लिए कौन सा सिस्टम हमारे लिए, चूँकि आप लोग पढ़े, पढ़े हो किडनी में पढ़िएगा जे जी एक सेल होता है जो कि हमारा जे जी एक रिलीज करता है एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन। ये एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन क्या करता है, <clears throat> एरिथ्रोपोइसिस करवाता है लॉन्ग बोन से। तो Blood को, Blood वॉल्यूम को रेगुलेट करने के लिए जे जी सेल इम्पोर्टेंस होता है। जो हमारा जे जी सेल क्या करता है, ये जे जी सेल रिलीज करता है एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन को। ये एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन क्या करता है, erythropoiesis of the long bone. ये erythropoiesis of the long bone मतलब जिसमें क्या बोलेंगे, Blood को, Blood के वॉल्यूम को मेंटेन करने के लिए हमारे किडनी का जे जी सेल है जो कि एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन का सिक्रीशन करेगा, और वो एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन क्या करेगा, एरिथ्रोपोइसिस करवाएगा। एरिथ्रोपोइसिस इन में हम लोग क्या बोलेंगे, Formation ऑफ Blood. तीसरा हम लोग देखेंगे प्लाज्मा क्या है। तो प्लाज्मा में हम लोग पढ़े थे कि ऑर्गेनिक सबस्टांस होता है, इनऑर्गेनिक सबस्टांस होता है। उसके बाद में हम लोग ये देखे, देखे थे कि इनऑर्गेनिक सबस्टांस कितने परसेंट होता है, एक परसेंट होता है। इसमें से क्या होता है, ये, ये हमारे नीट के लिए बहुत इंपॉर्टेंस क्वेश्चन है, इसको आप एक, एक याद रखिएगा कि बहुत मा-, ये यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर में पूछेगा, डिक्रीजिंग ऑर्डर में पूछेगा। तो ये <clears throat> क्वेश्चन को हम लोग को याद रखना है कि इनऑर्गेनिक में आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अगर इनऑर्गेनिक पूछा गया तो आयंस में पूछा जाएगा क्वेश्चन, तो आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर या तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में पूछा जाएगा। जैसे आपका क्लोरीन है, एन ए प्लस है, के प्लस है, सी ए प्लस प्लस है, एम जी प्लस प्लस है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि जो प्लाज्मा के अंदर इनऑर्गेनिक कंपोनेंट जो है उसमें से आयन का इंक्रीजिंग ऑर्डर क्या होगा, डिक्रीजिंग ऑर्डर क्या होगा। ये क्वेश्चन के लिए सीक्वेंस आपके लिए इम्पोर्टेंस है, इसको आप पूरी तरह से याद रखिएगा। दूसरा इनऑर्गेनिक सबस्टांस में आता है साल्ट, जिसमें से साल्ट में एन ए सी एल आता है, N S C O three आता है, के सी एल आता है, इवन कि एन एस सी एच जो N S C O three ये आपका N S C O three buffer का काम करता है, इसको आपको याद रखना ज़रूरी है। जो आपका Blood, जो बफर सिस्टम ऑफ Blood में बताए थे N S C O three, ये बफर का काम करता है। अब आता है इसमें प्रोटीन। प्रोटीन में कितना है, जिसमें से हम लोग सिक्स टू एट परसेंट पढ़े थे। प्रोटीन के अंदर में आता है एल्बुमिन, दूसरा आता है Prothrombin, तीसरा आता है ग्लोबुलिन। अब हम लोग देखेंगे कि ये पूरी तरह से जानकारी हम लोग को ये है कि जितना भी प्लाज्मा प्रोटीन है सारा लीवर बनाता है। इसको भली भांति याद रखिएगा कि हमारा प्लाज्मा प्रोटीन को बनाने का काम कौन, कौन, कौन करता है। तो जितने भी प्लाज्मा प्रोटीन हो, चाहे एल्बुमिन हो, चाहे Prothrombin हो, चाहे ग्लोबुलिन हो, ये सारा काम करता है हमारा फॉर्म करने का काम लीवर करता है। तो अब इसमें देखेंगे कि आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि प्लाज्मा प्रोटीन है उसमें से लार्जेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन का name the largest plasma protein, उसमें से आता है Prothrombin. दूसरा आता है अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि प्रो, जो है प्लाज्मा प्रोटीन में स्मॉलेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन कौन सा है, तो स्मॉलेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन में हम लोग देखेंगे जिसमें आता है आपका एल्बुमिन। और तीसरा जो प्लाज्मा, प्लाज्मा प्रोटीन ग्लोबुलिन आता है, जिसमें से अल्फा आता है, बीटा आता है, गामा आता है। तो इसमें से हम लोग ये देखेंगे कि इस सारे का फंक्शन क्या है। तो अगर हम लोग देखें तो एल्बुमिन का फंक्शन क्या है, तो ऑस्मो रेगुलेशन का काम करता है। अगर हम Prothrombin का काम करता है देखते हैं तो Blood clotting में काम करता है। चूँकि ग्लोबुलिन प्रोटीन में अल्फा बीटा का जो काम है उसमें से ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड है, जो हमारा बहुत ही इम्पोर्टेंस है कि अगर हमारे बॉडी के अंदर में चूँकि हम जो भोजन लेते हैं, हम फूड लेते हैं, वो माउथ में लेते हैं, हमारे बॉडी के हर एक सेल तक पहुंचता है, वो हर एक सेल तक पहुंचाने का काम हमारा कौन करता है, अल्फा बीटा ग्लोबुलिन। तीसरा आता है इसमें से जो गामा है वो उसमें से आपका जो इम्यून, इम्यूनो, ये इम्यून सिस्टम का काम करता है, जो जिसमें से ये एंटीबॉडी बनाने का काम करता है। It is also function of protection. So हम लोग यहाँ पे देखेंगे स्पेशली नोट में ये सारा आता है आपका पार्ट, जिसमें ये पार्ट हमारा आता है कि हमारे नोट के अंदर में प्लाज्मा का काम, प्लाज्मा किसको बोलेंगे, प्लाज्मा हमको बोला जाएगा कि Blood माइनस फॉर्म एलिमेंट। दूसरा इसमें सीरम बोलेंगे इसमें तो प्लाज्मा माइनस क्लोटिंग फैक्टर। तीसरा इसमें आता है लिम्फ, जिसमें से आता है लिम्फ में हम लोग देखेंगे Blood माइनस प्लेटलेट्स, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी। तीसरा इसमें आता है बफर सिस्टम ऑफ Blood, कौन कौन सा है, तो हीमोग्लोबिन है, एस सी ओ थ्री माइनस है, एन एस सी ओ थ्री है, जो कि ये बफर के लिए सबसे इम्पोर्टेंस काम आपका यही करता है एन एस सी ओ थ्री। अब हम लोग देखते हैं इसमें क्या कि अगर हम Blood, Blood का वॉल्यूम रेगुलेट करने का काम जो करता है कि Blood वॉल्यूम रेगुलेशन का जो काम करता है उसके लिए स्पेशल है जेजी सेल। ये जेजी सेल क्या करता है, इसका काम होता है ये रिलीज करता है एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन। ये एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन वर्क करता है एरिथ्रोपोइसिस करवाने, जो हमारे Blood में Formation का काम करता है। दूसरा इसका पार्ट आता है जो प्लाज्मा हम लोग पढ़े थे, प्लाज्मा ऑफ फॉर्म एलिमेंट, तो प्लाज्मा में आता है इनऑर्गेनिक, दूसरा आता है इनऑर्गेनिक, दूसरा इसका इनऑर्गेनिक, दूसरा आता है ऑर्गेनिक। तो इनऑर्गेनिक में हम लोग देखेंगे एक परसेंट में इनऑर्गेनिक के अंदर में कौन सा पार्ट है, इनऑर्गेनिक में आता है आयंस, दूसरा आता है साल्ट। आयन में आपका इसी में क्वेश्चन एक मतलब एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन नीट के लिए बनता है, जिसमें से क्लोरीन है, सोडियम है, पोटासियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है। इसका क्वेश्चन आपका इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में आता है। तो ये हमारे नीट पॉइंट व्यू से सारा इंपॉर्टेंस है, जिसको कि आप याद रखिएगा। दूसरा पार्ट इनऑर्गेनिक में आता है साल्ट, जिसमें आता है N A C L, N A S C O three, K C L. N A C O three buffer का काम करता है। दूसरा इसका पार्ट आता है प्लाज्मा प्रोटीन में, जो six to six to eight percent रहता है, जिसमें से पहला इसका पार्ट है एल्बुमिन, जो कि एल्बुमिन क्या है, स्मॉलेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन है, Formation करता है लीवर से, फंक्शन इसका है ऑस्मो रेगुलेट, रेगुलेशन का काम करता है। दूसरा आता है Prothrombin, जो कि लार्जेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन है, Formation होता है लीवर से। कौन क्या काम करता है, तो Blood clotting का काम करता है। ग्लोबुलिन में भी तीन पार्ट आता है, अल्फा बीटा गामा है। तो अल्फा का काम क्या है, अल्फा बीटा का काम है ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड, जबकि बीटा का काम होता है ये इम्यूनोग्लोबुलिन का काम करता है, जो हमारे बॉडी में, हमारे बॉडी के अंदर में एंटीबॉडी का Formation करता है। It is also function of protection. तो नीट ऑफ पॉइंट व्यू से बहुत सारा इसमें ऐसा क्वेश्चन है जिसको कि आप, अ, पूरी तरह से, उम, रिमेंबर करके रखिएगा कि जहाँ से क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, जिसमें से आपको पहला बात बता दिए कि ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर से रहेगा क्वेश्चन। दूसरा पार्ट आता है कि अगर आपका लार्जेस्ट या स्मॉलेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन पूछेगा तो उसमें स्मॉलेस्ट लार्जेस्ट में आप देखिएगा।
फिर ग्लोबुलिन में भी पूछा जाए कि अल्फ़ा का काम क्या है, बीटा का काम क्या है और गामा का काम क्या है, इससे अलग-अलग क्वेश्चन रहता है। तो इस पॉइंट व्यू से हमको ये पूरी तरह से याद रखना है कि हमको क्वेश्चन पूछा क्या जाएगा इसमें। इसमें से पहला बात बता दी आपको कि अगर प्लाज्मा है तो प्लाज्मा किसको बोलेंगे, Blood माइनस फॉर्म एलिमेंट। तीस दूसरा पार्ट इसमें आता है सीरम क्या है, तो प्लाज्मा माइनस क्लोटिंग फैक्टर है। तीसरा इसमें आता है लिम्फ, जो कि blood minus platelets RBC WBC है। इसमें चौथा जो आता है बफर सिस्टम ऑफ Blood का काम कौन करता है, जिसमें से हीमोग्लोबिन है, S C O three minus है, N S C O three है। इसमें से Blood वॉल्यूम को रेगुलेशन के लिए हम लोग इसमें जाने कि जेजी सेल है। ये जेजी सेल किडनी में, किडनी स्पेशल किडनी फंक्शन करता है, किडनी में पाया जाता है। ये जेजी सेल क्या करता है, एक हार्मोन का रिलीज, रिलीज ये रिलीज करता है, उस हार्मोन का नाम एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन। ये क्या करता है, इरेथ्रोपोइसिस का Formation करता है, इरेथ्रोपोइसिस यानी कि Formation ऑफ Blood. अब आता है इसमें प्लाज्मा। तो प्लाज्मा हम लोग देखते हैं इनऑर्गेनिक सबस्टांस जो पाया जाता है एक परसेंट। इसमें इनऑर्गेनिक सबस्टांस में क्या है, आयन है, साल्ट है। आयन में क्या है, जिसमें कि क्लोरीन है, सोडियम है, पोटासियम है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है। उसमें से फिर इनऑर्गेनिक सबस्टांस में क्या आता है, साल्ट आता है, जिसमें एन ए सी एल है, N S C O three है, के सी एल है। अब इसमें आता है कि प्लाज्मा प्रोटीन के अंदर में कौन कौन सा पार्ट है, ये तो ऑर्गेनिक बता दिए। उसके बाद प्लाज्मा प्रोटीन में कौन है, कौन आता है, तो सिक्स से एट परसेंट आता है, जिसमें से एल्बुमिन आता है, Prothrombin आता है, ग्लोबुलिन आता है। एल्बुमिन में, एल्बुमिन को हम लोग स्मॉलेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन बोलते हैं, जो लीवर से फॉर्म, फॉर्म हो रहा है। फंक्शन इसका ऑस्मोरेगुलेटर, ऑस्मोरेगुलेटरी का काम करता है। Prothrombin में क्या है, लार्जेस्ट प्लाज्मा प्रोटीन है, जो लीवर Formation करता है, blood clotting में काम करता है। ग्लोबुलिन में, में देखेंगे अल्फा है, बीटा है, जो ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड का काम करता है। जो गामा है वो, वो एंटीबॉडी Formation का काम करता है। तो हमारे बॉडी, हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में दूसरा जो इसका पार्ट है, जिसमें से ये सारा चीज़ को हम लोग देखते हैं। अब इसके अंदर में दूसरा जो पार्ट आता है, जिसमें से हम प्लाज आपको पहला पार्ट प्लाज्मा बताया, दूसरा पार्ट इसका आता है फॉर्म एलिमेंट, जो कि हम लोग फॉर्म एलिमेंट भी इसमें देखेंगे कि फॉर्म एलिमेंट में क्या है। तो फॉर्म एलिमेंट में हम लोग जैसे पढ़े थे कि जैसे प्लेटलेट्स है, आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, तो इन सारे चीज़ों को हमको पूरी तरह से आप इसको एक अच्छी तरह से इसके लिए तो आप याद करने का एक ट्रिक बना ही लीजिएगा, जिसमें कि बहुत क्वेश्चन इससे बहुत इंपॉर्टेंस रहता है और इससे क्वेश्चन हर एक बार पूछा जाता है, जिसमें कि इंक्रीजिंग ऑर्डर डिक्रीजिंग ऑर्डर से रहेगा। दूसरा, ये सब क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रहता है कि अगर हमको प्लाज्मा कहेंगे तो किसको बोलेंगे, तो Blood माइनस फॉर्म एलिमेंट। दूसरा क्वेश्चन अगर सीरम पूछेगा तो प्लाज्मा माइनस, अगर Blood देखेंगे सॉरी Blood माइनस फॉर्मुलेट को हम लोग प्लाज्मा बोलेंगे, लेकिन अगर सीरम पूछा जाएगा तो प्लाज्मा माइनस क्लोटिंग फैक्टर होता है। उसी तरह से अगर लिम्फ आपसे पूछा जाएगा तो Blood माइनस प्लेटलेट्स आरबीसी डब्ल्यूबीसी रहेगा। तो बफर के लिए अगर पूछा जाएगा तो buffer, buffer system of blood क्या है भाई, बफर सिस्टम ऑफ Blood जिसमें कि हीमोग्लोबिन आता है, H S C O three minus आता है, N S C O three आता है। तो ये चीज़ को हम लोग को देखना है। उसके बाद में हम लोग अगला पढ़ेंगे फॉर्म एलिमेंट।